अभी कोरोना के कहड से पूरी दुनिया में अफरात तफरी मची हुई है जिसको देखते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने किस दिन तक के लिए पूरे देश में लॉकडाउन का एलान किया है जिससे जनता में खलबली मच गई है लोग घरों में कैद हैं उसी ब गई है उसके बाद 32 अन्य लोगों का टेस्ट किया गया है इस ख़बर ने दुनिया भर में हल्चल मचा दी है क्योंकि ये वायरस भी चीन से ही और लोगों पर हमला कर रही है CDC के अनुसार हंता वायरस चूहों द्वारा फैलता है और विविन निरोग सिंड्रॉम पैदा कर सकता है हंता वायरस पल्मोनरी डिसीज और होमोरेजिक फीवर विद रीनल सिंड्रॉम वायरस से होने वाली दो आम बिमारिया है अच्छी ख़बर यह है कि यह विमारी हवा म नहीं फैलती यह केवल तब ही फैल सकती है जब कोई व्यक्ति किसी संक्रमित चूहे के मूत्र मल और लार के संपर्क में आने के बाद अपनी आखों नाक्या मुझ को चूता है इस वायरस के लग्षण के बारे में बात करें तो इस वायरस से संक्रमित व्यक्ति को ठकान बिमारी के कारण छाति में पानी भरना, तीब्र गुर्दे की बिमारी होना, शरीर में दर्द होना और अंगों की विफलता हो सकती है। इस वाइरस में भी कोरोना वाईरस की तरह ही फ्लु के सामान लक्षन होते हैं जिस से इसका पता लगाना मुश्किल होता है। इसके लिए कोई विशेस टेस्ट नहीं है। CDC के अनुसार हंता वाइरस के संक्रमेंट से बचने के लिए कोई टीका या उपचार उपलब्द नहीं है। हाला कि अगर हंता वाइरस से पीरित व्यक्ति का जल्द पता लग जाता है, तो व्यक्ति को चिद देखवाल और ऑक्सीजन थेरिपी दे कर इसका इलाज किया जा सकता है। इसलिए अगर व्यक्ति को शरीर में दर्द या उप्रोक्त लक्षणों में से कोई भी लक्षण है, तो तुरन डॉक्टर से मिलना चाहिए, इससे बचने के लिए अपने घरों में उनके छेदों को सील करें, जो चूहों को आपके घर में बार बार आने की अनुमति देते हैं, चूहों के आक्रमन को कम करने के लिए जालका उप्योग करें, चूहों को अंदर आने से रोपने के लिए अपने घरों को साफ रखें, अपने घर या आसपास में पढ़ा हुआ खुला खाना ना खाएं और ना ही खाने को खुला छोड़ें। इसी के साथ मुझे दीजे एजाज़त देख तेरे इंस्टाफीड, धन्यवाद।